कल रेक्टेंगल के द्वारा डिज़ाइन देखी थी, है ना? आज सर्कल के द्वारा डिज़ाइनिंग देखेंगे, है ना? सर्कल को हम और कितने फॉर्मेट में रख सकते हैं? जैसे बेसिकली अभी तक आपने शायद वर्ड में रखा होगा तो नॉर्मली सर्कल बना करके या तो उसे डबल शेडेड में रख देते हैं या सिंगल शेडेड में रख देते हैं। लेकिन यहाँ अगर सर्कल को हमें डिफरेंट लेआउट में रखना है तो हम कैसे उसे सेट कर सकते हैं, ये हम देखेंगे। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ एक नॉर्मली सर्कल को ड्रॉ करना है। तो मैंने सर्कल पे क्लिक किया और इस सर्कल को कुछ इस प्रकार से बना लिया जो बेसिकली सभी को बनाना आता है, ठीक है। अब मुझे जो मेरी डिजाइनिंग है उसके अकॉर्डिंग मुझे इसका डुप्लीकेट बनाना है। तो डुप्लीकेट का शॉर्टकट है जो आपने पढ़ रखा है कंट्रोल डी, लेकिन कोरल में और भी इसके डुप्लीकेट है। ये नंबर पैड जो होता है अपना, इसमें प्लस का सिंबल जो दिया हुआ है, प्लस बटन, इस पर आप क्लिक कर देना तो भी इसका डुप्लीकेट बन जाएगा। जैसे मान लीजिए हमने ये अभी इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के लिए पिक टूल का मैंने यूज किया है और प्लस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इफेक्ट हुआ है, लेकिन अभी हमें पता नहीं चल रहा है कि ऑब्जेक्ट बना है या नहीं बना है, क्योंकि कंट्रोल डी जब आप करते हो ना तो डुप्लीकेट जो बनता है वो उसके ओरिजिनल शेप से उठ करके थोड़ा सा अपनी पोजीशन चेंज कर लेता है, जिससे हमें पता चलता है कि डुप्लीकेट बन गया है। लेकिन यहाँ पता नहीं चलेगा। यहाँ जब आप इस क्रॉस पॉइंट पर कर्सर ले जाएंगे और क्लिक को होल्ड करते हुए माउस से उस शेप को मूव करेंगे तो पता चलेगा कि यहाँ पर उसका डुप्लीकेट बन चुका है। तो या तो कंट्रोल डी से बना लेना या प्लस से बना लेना, ठीक है। और अब दोनों सर्कलों को इस प्रकार से सेट करना है कि ये दोनों की ही बॉर्डर एक दूसरे पर ओवरलैप करते हुए आए, इस प्रकार से, ठीक। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस डिजाइनिंग में से सिर्फ इस मेन डिजाइन को निकालना है, यानी मुझे कुल मिलाकर सर्कल के कॉम्बिनेशन से लीफ बनाना है। तो ये दो सर्कल मैंने तैयार कर लिए हैं। अब अगर मैं इनको सेलेक्ट करती हूँ तो या तो पूरा सर्कल ये सेलेक्ट होगा या पूरा सर्कल ये होगा। मुझे सिर्फ इस पार्ट को निकालना है, क्योंकि इस ये निकल गया तो मेरी लीफ डायरेक्टली बन जाएगी। तो कोरल के अंतर्गत किसी भी ऑब्जेक्ट के सिलेक्टेड पार्ट में अगर कलर फिल करना है तो उसके लिए टूल बॉक्स में ऑप्शन यूज किया जाता है स्मार्ट फिल टूल, ठीक है। ये यहाँ पे आपको मिलेगा ये ऑप्शन स्मार्ट फिल टूल, इस पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक कर दो। जैसे आप क्लिक करोगे तो इसकी प्रॉपर्टी बार यहाँ टॉप में आती है, जिसमें बाय डिफॉल्ट अभी येलो कलर सेट है। आप चाहें तो इस पे क्लिक करके एनी कोई भी कलर ले सकते हो, या मान लो हमने यहाँ से कलर नहीं भी लिया है तो आप बाद में भी उसका कलर सेट कर सकते हो। तो हमें क्या करना है, अब इस पार्ट पर जो मुझे चाहिए इस ऑब्जेक्ट में से उस पर क्लिक कर दो। तो क्या दोनों तरफ कलर फिल हुआ? नहीं हुआ, सिर्फ उसी पार्ट पे कलर आया है जो मुझे चाहिए था, जहां मैंने क्लिक किया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब पिक टूल के द्वारा ये जो बाकी के ऑब्जेक्ट हैं इनको हटा दो। तो सेलेक्ट करो और डिलीट, डिलीट बटन से डिलीट कर दिया, बन गई लीफ। नॉर्मली लीफ का जो कलर होता है वो सभी को पता है ग्रीन है, तो हम भी हमारी लीफ का जो कलर है वो कलर प्लेट से दे देते हैं ग्रीन कलर, ठीक है। अब इसमें जो है आउटलाइन आ रही है, तो मैंने आउटलाइन हटाने के लिए क्या बताया था, आउटलाइन पेन में नो आउटलाइन, है ना, हट गया, ठीक है। अब अगर मुझे इसको फ्लावर में कन्वर्ट करना, ठीक है, नॉर्मली अगर फ्लावर बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो इसके भी मैं दो तरीके आपको बताऊंगी, दो क्या दो से तीन आ जाएंगे इसके तरीके, वो हम देखते हैं। सबसे पहले तो इसे मुझे फ्लावर में कन्वर्ट करना है, तो फ्लावर हमने देखा है कि उसकी सभी लीफ एक ही जगह कनेक्टेड होती है, जुड़ी हुई होती है आपस में, है ना। तो यहाँ पर भी मुझे जो है अगर मैं और लीफ इसके अंदर बनाऊं तो वो आपस में सब जुड़ी यहीं पे होना चाहिए, इसका एंडिंग पॉइंट यहीं पे है। तो इसके लिए हमें इस ऑब्जेक्ट का जो है पॉइंट चेंज करना पड़ेगा। कैसे पॉइंट चेंज करेंगे, तो हर एक ऑब्जेक्ट पर कोरल में दो पोजीशन आती है। अभी जो करंट की पोजीशन है ये इसे मूव करने के लिए, डिलीट करने के लिए, प्लस इसकी साइज में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट करने के लिए यूज होती है, ठीक है। दूसरी पोजीशन, जैसे मुझे इसको घुमाना है, टेढ़ा मेढ़ा करना है, तो उसके लिए आपको इसका जो क्रॉस पॉइंट है इस पर क्लिक करना, तो ऑटोमेटिक इस पे जो कर्सर है ना उनकी पोजीशन चेंज हो जाएगी। ये पोजीशन है कि ऑब्जेक्ट घूमने के लिए तैयार है, मतलब किसी भी पोजीशन में आप इसे रोटेट कर सकते हो। लेकिन मेरा कहना है कि रोटेट तो मुझे करना है, लेकिन बाकी के जो ऑब्जेक्ट जब मैं बनाऊं तो उनका रोटेशन जो पॉइंट हो वो यहाँ पर ही होना चाहिए, है ना। तो मैंने क्या किया है, इसकी कर्ल पोजीशन लेकर के आए और इसका जो ये सेंटर पॉइंट आ रहा है इस पर क्लिक को होल्ड करते हुए इसका सेंटर पॉइंट मैंने यहाँ डाउन में लाके छोड़ दिया। यानी अभी इसका सेंटर यहाँ है तो ये घूमती ना तो बीच में से घूमती, तो लेफ्ट और राइट डायरेक्शन में जाती। अब मैंने एंडिंग में कर दिया तो इसका एंडिंग पॉइंट यहीं पे जुड़ा रहेगा, फिर ये घूम जाएगी। अब मुझे इसको घुमाना है तो क्या करना पड़ेगा, ये जो टॉप वाला राइट हैंड तरफ का पॉइंट आ रहा है इस पे क्लिक को होल्ड करके रखो और माउस को हल्का सा मूव कर दो जितना आपको झुकाना है, और छोड़ दो। तो आपने देखा कि हमने छोड़ा तो ये तो गड़बड़ हो गया, उसने उसी को घुमा दिया। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका डुप्लीकेट बनाए। तो डुप्लीकेट के लिए फिर से क्या करें, प्लस पे क्लिक कर दें तो डुप्लीकेट बना। अब डुप्लीकेट बनाने के बाद फिर से हमने रोटेट पोजीशन पे कर्सर रखा और फिर इसको घुमा दिया, घूम गया, ठीक है। अब मैं इसी स्टेप को मुझे बार बार रिपीट करना है क्योंकि दो लीफ से तो फ्लावर बनेगा नहीं, तो इसी स्टेप को बार बार रिपीट करने का शॉर्टकट है कंट्रोल आर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब कंट्रोल के साथ आर प्रेस कर देंगे। तो आप देख रहे हैं कि आर तो वो कर रहा है लेकिन एक ही को बार बार मूव कर रहा है, तो ये तो बार बार हमारे लिए परेशानी हो गई कि भाई बार बार हम इसका डुप्लीकेट बनाएं। देखो इसको नींद आ रही है, क्या नाम है, नाम क्या है, अभिषेक। अभिषेक नींद आ रही है, झूठ मत बोलो, देख लिया है मैंने। अगर ज्यादा स्थिति बेकार हो रही है तो बाहर जाइए, मुंह धोकर आ जाइए।
तो ये एक ही ऑब्जेक्ट को हमें बार बार यहाँ पे रोटेट करके दे रहा है। यानी इससे अगर हम बार बार परेशान होते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, वही बार बार प्लस पे क्लिक करते जाइए और फिर बार बार उसे रोटेट करिए। तो ये तो हुआ पहला तरीका जो मुझे लगता है कि शायद हमें पसंद नहीं आएगा कि ऐसे कब तक परेशान हो। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा ये है कि अगर इसके अब ऑब्जेक्ट बनाने हैं डुप्लीकेट, तो आप कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस करके रखो, शिफ्ट की को प्रेस करके रखना है। राउंड अप पोजीशन लेकर के इसकी आ चुके हैं। किसी भी कॉर्नर पे कर्सर रख लो, किसी भी मतलब आप राइट हैंड पे ही रख लो अगर राइट से चलना है तो, और इसको माउस को थोड़ा सा मूव करो, ठीक है, बन रहा है एक डुप्लीकेट। लेकिन अगर आपने नॉर्मल लेफ्ट क्लिक करके छोड़ दिया तो डुप्लीकेट नहीं बनेगा। शिफ्ट मैंने प्रेस करके रखा है, छोड़ा नहीं है, राइट क्लिक करके छोड़ दो, हम्म, बन गया डुप्लीकेट। फिर से डुप्लीकेट बनाना है तो फिर शिफ्ट प्रेस करके रखो, फिर रोटेट करो, राइट क्लिक करके छोड़ दो, फिर शिफ्ट के साथ प्रेस करिए इसको, फिर राइट क्लिक करो और फिर इसको छोड़ दीजिए। यानी बार बार हम इसी तरह से इसको रोटेट करते जाएंगे तो ये फ्लावर हमारा बनता जाएगा। अभी भी अगर हम अब इसको कंट्रोल आर करें तो अब ये समझ जाएगा और अब इस स्टेप पे हमारा काम कर देगा। किया, लेकिन ये तो फ्लावर कम कुछ और ही ज्यादा लग रहा है। क्यों लग रहा है? क्योंकि जब ये लीफ ओवरराइट करते हुए एक दूसरे पर इस तरह से अटैच है तो कलर जो है डार्क है, तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि क्या बनाया है इसने। हमने कहा कि ये स्टेप तो ठीक है, कंट्रोल आर भी कर देंगे, शिफ्ट से भी डुप्लीकेट बना ले, पर फ्लावर हमें अच्छा नहीं लग रहा है और कोरल के हिसाब से तो बहुत ज्यादा डल है। फिर क्या करें, फिर डायनेमिक बनाओ तो कंट्रोल जेड कर दो। अट्रैक्टिव कैसे बनाया जाए? अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप लीफ को सेलेक्ट करो और इसके लिए अब आपको डिफरेंट ऑप्शन यूज करना पड़ेगा। कौन सा? तो अब आप ऑप्शन लिख लीजिएगा थोड़ा सा। टूल बॉक्स में आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर ब्लेंड टूल, ठीक है। अब यहाँ पर टूल बॉक्स में आपको कई सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, जिसमें आप अगर देखें तो एक दो ऑप्शन, दो से तीन ऑप्शन ऐसे मिलेंगे जिनके आगे ब्लैक पॉइंट नहीं लगा है और बाकी सबके आगे छोटा छोटा ब्लैक पॉइंट लगा हुआ है। तो जिन ऑप्शनों के साथ ब्लैक पॉइंट आ रहा है उनको कोरल में बोलते हैं फ्लाई आउट ऑप्शन, यानी ऐसे ऑप्शंस जिनके अंतर्गत और भी ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आप उसके ब्लैक पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो फिर एक और ऑप्शन विंडो ओपन हो जाएगी। तो आपको यहाँ से ब्लेंड टूल पे क्लिक करना है और इसी में सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसपेरेंसी, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी पे आपको क्लिक करना है। ट्रांसपेरेंसी का यूज किया जाता है किसी भी ऑब्जेक्ट को किसी भी एक डायरेक्शन से हाइड करने के लिए, ठीक है। तो मेरा कहना यह है कि मैं इस लीफ को राइट तरफ से हाइड करना चाह रही हूँ, तो उसके लिए आपको लेफ्ट तरफ से ये जो इसका पॉइंट एक्टिव हो रहा है यहीं से क्लिक को होल्ड करते हुए माउस को राइट तरफ अप्लाई कर देना है।
तो आप देख रहे हैं कि ऑटोमेटिक हाइड हो रहा है थोड़ा थोड़ा। हमें पूरा ही करना है क्योंकि मुझे अब इस लीफ का पूरा हाफ़ बनाना है। तो आपको इस ऑब्जेक्ट पे, सॉरी, फिर से कंट्रोल जेड करना पड़ेगा और यहाँ कर्सर रखना है और इसके बाद इसको ब्लैक वाले पॉइंट को थोड़ा थोड़ा पीछे लेकर के जाओ। बन गई हाफ़ लीफ, है पूरी लेकिन दिखाई कितनी देगी, हाफ़। अब हमने ये हाफ़ बना लिया, क्लियर सभी को यहाँ तक। इसी का मुझे डुप्लीकेट बनाना है, मैंने कंट्रोल डी कर दिया, लेकिन ये इधर बना है, मुझे क्या करना है, इसको इधर घुमाना है क्योंकि मैं इन हाफ हाफ पार्टीशनों को अब वापस में ज्वाइन करूँगी। तो ज्वाइन करूँगी तो आप देखेंगे कि बीच में एक व्हाइट कलर आ जाएगा, ताकि जब हम इसे रोटेट करके इसका फ्लावर बनाएँगे तो ट्रांसपेरेंसी मोड इसका आ जाएगा। तो इसको रोटेट करने का एक तरीका ये है कि आप इसका जो मिड वाला लेफ्ट वाला पॉइंट आ रहा है इस पे क्लिक को होल्ड करते हुए इसको राइट तरफ ऐसे घुमा दीजिए, है ना। और कोरल का कहना है कि ऐसे भी स्टूडेंट है जिन्हें इतना भी आलसी आ रहा है तो इसके लिए डायरेक्टली एक और ऑप्शन दिया गया है। कौन सा ऑप्शन है, तो ऊपर जाइए आप प्रॉपर्टी बार में, यहाँ मिलेगा आपको मिरर हॉरिजॉन्टली और मिरर वर्टिकल। जिधर डायरेक्शन में चेंज करना है क्लिक कर दो, खुद ब खुद चेंज कर दो। तो क्लिक को होल्ड करते हुए भी हमें इधर नहीं ले जाना है। अब इस वाले पार्ट को उठाओ और यहाँ पूरा सेट कर दीजिए। अब आप देखेंगे कि ये हमारी लीफ जो है प्रॉपर एक बन गई, हो गया तैयार। अब हमें क्या करना है, वही बाहर से क्लिक दबाते हुए इन दोनों को सेलेक्ट करना है, क्योंकि लीफ हाफ से नहीं बनेगी, फुल से ही बनेगी। अब इसे मुझे रोटेट करना है तो फिर से इन दोनों पे हमने बाहर से क्लिक दबाते हुए सेलेक्ट किया, क्रॉस वाले पॉइंट पे क्लिक कर देना। ये जो सर्कल आ रहा है इस पे क्लिक करेंगे और इसको वापस कहाँ सेट करेंगे, डाउन। और वही तरीका है कि क्या कर दें, अब इसे रोटेट करें बार बार। तो अब शिफ्ट के साथ फिर कॉर्नर पे कर्सर रखा, रोटेट करो, राइट क्लिक करके छोड़ दो, ठीक है। फिर शिफ्ट के साथ हमने एक बार और क्लिक करके, सॉरी, अब इसका बार बार रोटेट पॉइंट हमें सेट करना पड़ेगा, या फिर इससे पहले आप अगर इसे ग्रुप कर लेते तो और ज्यादा अच्छा था, ग्रुप हो जाता तो और वो भी बताऊँगी। फिलहाल इसको यहाँ से क्लिक किया, फिर रोटेट किया, फिर राइट क्लिक करके छोड़ा। फिर हमने कर दिया इसको वापस से कंट्रोल आर, कंट्रोल आर, तो आप देख रहे हैं कि वो वहीं के वहीं छोड़ रहा है। लेकिन मेरा तो कहना है कि मुझे इतनी परेशानी में अब जाना ही नहीं है, इतना सब नहीं करना है। बार बार कब तक शिफ्ट प्रेस करेंगे, कब तक उस ऑब्जेक्ट को रोटेट करें, तो क्या कोई मिरेकल हो सकता है कोरल में? तो बिल्कुल हो सकता है। वो क्या है मिरेकल, वो भी देख लो। पहले तो इनको ग्रुप कर ले ताकि ये परेशानी बच जाए अपनी। ग्रुप कैसे करेंगे, तो बाहर से क्लिक दबाते हुए सिलेक्ट करो और कंट्रोल जी प्रेस कर देना, या फिर ऐसे याद नहीं रहे तो राइट क्लिक कर देना, इसी में ऑप्शन मिलेगा ग्रुप का, जो हमें पर्टिकुलरली वर्ड में भी मिल रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ तक सभी को आ रहा है समझ में? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, ज्यादा तो नहीं हो रहा है? ठीक है। अब मुझे इसके डुप्लीकेट बनाने हैं और एक बेहतरीन flower design बनाना है, लेकिन बिना इतनी मशक्कत की, ना कोई शिफ्ट प्रेस करना है ना कोई कंट्रोल प्रेस करना है। तो इसका सबसे अच्छा तरीका है कि इसके लिए आप कीबोर्ड से शॉर्टकट प्रेस कर सकते हो अल्ट के साथ एफ एट।
अल्ट के साथ एफ़ एट और अल्ट के साथ जब आप एफ़ एट प्रेस करोगे तो एक ट्रांसफॉर्मेशन विंडो यहाँ पर आ जाएगी। एक तो इसे अल्ट के साथ एफ़ एट से ला सकते हो। दूसरा तरीका है कि ऊपर मेन्यू बार मैंने कल समझाया था कि मेन्यू बार यहाँ आती है। इसमें मिलेगा अरेंज मेन्यू और अरेंज में मिलेगा ट्रांसफॉर्मेशन और ट्रांसफॉर्मेशन में मिलेगा रोटेट। लेकिन ये अभी स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए ज़्यादा है, इसलिए आप सीधे सीधे अल्ट के साथ एफ़ एट प्रेस करो, ठीक है? तो अल्ट के साथ एफ़ एट प्रेस करोगे तो ये एक विंडो ओपन हो जाएगी। अब इसमें आपको एक बार क्या करना है, अपने ऑब्जेक्ट पे क्लिक करके इसका सेंटर पॉइंट डाउन में सेट कर देना। और अब आप देख रहे हैं कि यहाँ जो ट्रांसफॉर्मेशन विंडो है, इसमें ये हमसे बोल रहा है कि रोटेशन एंगल दिया है कि कितने एंगल में इस ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है। तो वो कैसे करेंगे वो भी देखते हैं। इसको थोड़ा बड़ा कर लिया मैंने, तो मैंने एंगल दे दिया, अनुमान से अभी के लिए हम दे देते हैं थर्टी, ठीक है, कि थर्टी एंगल में रोटेट हो जाए। नीचे देखो एक और ऑप्शन से मिल रहा है कॉपी, कि कितनी कॉपी करनी है। तो यहाँ कॉपी में मैंने बोला चार नहीं करना है, मुझे कितनी करना है, पहले एक करके देखते हैं कि कितने एंगल से ये आ रही है। तो मैंने यहाँ पे वन सेट किया, यानी एंगल दिया थर्टी, कॉपी दिया मैंने वन। सिर्फ आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, बताया apply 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 apply, बन गया। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन ने हमारा जो शिफ्ट के साथ हम प्रेस करके बना रहे थे उन सब परेशानी से हम छुटकारा दिलवा दिया, जिससे हम आसानी से इस ऑब्जेक्ट को पूरा क्रिएट कर सकते हैं और एक इफेक्टिव फ्लावर। अब जो हमने सबसे पहले बनाया था वो अच्छा था कि ये अच्छा है, है ना, और बिना ज्यादा परेशानी के आसानी से क्रिएट हो गया, है ना, कोई ज्यादा परेशानी भी हमें नहीं आई। तो ये है कोरल का मिरेकल कि आप आसानी से कोई भी ऑब्जेक्ट इस तरह से आप बना सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें ट्रांसफॉर्मेशन की आवश्यकता पड़ेगी। अब आप बाहर से क्लिक दबाते हुए इसको फिर से ग्रुप करना चाहो तो ग्रुप कर सकते हो, या कई सारे डुप्लीकेट बनाना चाहो तो ये डुप्लीकेट भी बना लो। इनका कोई अलग कलर देना है तो एनी कोई भी कलर आप सेट करो, ठीक है, क्लियर यहाँ तक। अब इसी फ्लावर को और भी कई डायरेक्शन में हम बना सकते हैं। और कैसा डायरेक्शन रख दें, फिर से कंट्रोल जेड कंट्रोल जेड कर लो, आ गए स्टार्टिंग पे। अब इसको देखते हैं क्या ये ग्रुप है, बिल्कुल ग्रुप है, तो इसे अनग्रुप करो, राइट क्लिक करो, क्या करेंगे, कंट्रोल यू यानी अनग्रुप, है ना। अभी मैंने दोनों हाफ हाफ पार्टीशन को इक्वल पोजीशन में रखा, अब मैं एक हाफ पार्टीशन को उठा करके डाउन में सेट कर रही हूँ, ठीक है। और अब इन दोनों को बाहर से क्लिक दबाते हुए मैंने सेलेक्ट किया और इनका सेंटर पॉइंट वापस से डाउन में सेट कर दिया, ठीक है। और फिर वही ट्रांसफॉर्मेशन को मैंने क्लोज नहीं किया, इसी का सपोर्ट लिया, एंगल भी मैंने सेम रखा, कॉपी भी मैंने सेम रखी, सिर्फ अप्लाई अप्लाई, सॉरी <coughs> इसको भी एक बार ग्रुप ही कर लो तो ये परेशानी भी खत्म हो जाएगी। कर दें इसको कंट्रोल जी से ग्रुप, फिर से इसका रोटेट पॉइंट डाउन में सेट कर दो आप, और इसको कर देते हैं अप्लाई अप्लाई अप्लाई, चलने दो। है वही लीफ लेकिन डिफरेंट लेआउट में आपके सामने बन गया। तो ऐसा जैसा भी आप डिजाइन इसके द्वारा बनाना चाहें वैसा आप यहाँ पर बना सकते हो। तो ट्रांसफॉर्मेशन कहीं ना कहीं हमें इतना ज्यादा सपोर्ट करता है किसी भी डिजाइन को बनाने में। कभी भी किसी भी ऑब्जेक्ट की रोटेशन पोजीशन हमें सेट करनी हो तो हम इसका यूज कर सकते हैं। किसका? ट्रांसफॉर्मेशन का। शॉर्टकट क्या है? अल्ट के साथ, ठीक है। और बताएं इसमें अभी काफी है।